तो हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों, अभी थोड़े दिन पहले आपने देखा होगा कि राजस्थान ग्राम सेवक भर्ती परीक्षा जो थी उसकी परीक्षा तिथि आ गई थी और सभी विद्यार्थी जो है वो इसकी तैयारी भी करने लग गए थे, ठीक है ना। लेकिन अभी क्या है दोस्तों कि बहुत सारे विद्यार्थी जो हैं असमंजस की स्थिति में है। किस बात को लेकर के असमंजस की स्थिति में है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। एक ऑफिशियल अपडेट आया है, अभी कल ही जारी हुआ है, उसके माध्यम से मैं आपको बताऊंगा किस बात को लेकर के विद्यार्थी जो है वो असमंजस की स्थिति में है और उन्हें क्या करना चाहिए वो भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है ना। तो जो वीडियो है वो बिल्कुल छोटी सी है, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखना और वन बाय वन जो मैं आपको चीज़ बताने जा रहा हूँ उसे आप लोग अच्छे से समझना, ठीक है दोस्तों। तो वीडियो को करते हैं शुरू बिना टाइम वेस्ट किए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को। यहाँ पे आप देखोगे तो फर्स्ट इंडिया न्यूज़ का ये दोस्तों ऑफिशियल अपडेट है जो आप देख रहे हो ना, ये है फर्स्ट इंडिया न्यूज़ का। यहाँ पे क्या है, जयपुर का मामला है, ग्राम सेवक भर्ती 2021 से जुड़ा मामला, यानी ग्राम सेवक की जो भर्ती है 2021 उससे जुड़ा मामला है। क्या है कि बोर्ड ने है ना, बोर्ड ने परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग को लेकर के कोई सूचना नहीं दी है। तो वही मामला है कि परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग से संबंधित कोई सूचना नहीं, विज्ञप्ति में भी नेगेटिव मार्किंग को लेकर नहीं दी गई है कोई सूचना। सूचना नहीं होने से 14 लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी असमंजस की स्थिति में। 27 और 28 दिसंबर को प्रस्तावित है ग्राम सेवक भर्ती परीक्षा। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से आयोजित हो रही है परीक्षा। यानी कि दोस्तों ये जो परीक्षा है ये 27 और 28 दिसंबर को होने वाली है। किसकी तरफ से हो रही है? rsmssb की तरफ से हो रही है। लेकिन दोस्तों rsmssb ने ना ही तो परीक्षा की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर इस बात का जिक्र किया है कि आपके जो परीक्षा उसमें नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है, और ना ही जो है इन्होंने कहीं पर भी विज्ञप्ति के अंदर ये लिखा है कि इसमें नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है। अब कई स्टूडेंट कह रहे हैं कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो वो उसी हिसाब से तैयारी कर रहे हैं, और कई लोग कह रहे हैं कि नेगेटिव मार्किंग है। तो विद्यार्थी असमंजस की स्थिति में कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि विद्यार्थी सोच ले कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है और वो सारे सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट करके आ जाए और बाद में हर एक गलत जवाब के लिए आपका जो है कुछ ना कुछ माइनस अंक जो है वो काट लिया जाए, तो उससे क्या होगा, आपकी मेरिट में लॉस होगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं आपको अगर राय दूँ ना तो आप लोग तैयारी ऐसे कीजिए, ये मान करके चलिए कि नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग है ये मान करके आप तैयारी करोगे और नेगेटिव मार्किंग नहीं हुई तो बहुत ही अच्छी बात है। लेकिन आगे आप ये मान के तैयारी करोगे कि नेगेटिव मार्किंग है ही नहीं और बाई चांस नेगेटिव मार्किंग हो गई तो वहाँ पे दिक्कत वाली बात हो सकती है। तो आप लोग ये मान करके चलो दोस्तों कि वन बाई थ्री या वन बाई फोर इसमें नेगेटिव मार्किंग है, उस हिसाब से आप अपनी तैयारी को टाइट रखो, ठीक है ना। क्योंकि जैसे जितने भी स्टूडेंट्स ने मेरे से बात की, डाउट्स पूछे, उनको मैंने यही बोला, उन, उन्हें मैंने यही बताया कि आप लोग ऐसे ही तैयारी करो जैसे आपको लगे कि इसमें नेगेटिव मार्किंग हो सकती है, क्योंकि दोस्तों बोर्ड का कोई भरोसा नहीं है, ये लास्ट में आकर के यूँ कह दे कि नेगेटिव मार्किंग है तो वहाँ पे क्या है विद्यार्थी जो फंस जाते हैं। तो हम लोग प्राइमरी जो प्लान है उसमें आप लोग यही रखो, हम हमारी तरफ से यही एडवाइस है कि आप लोग प्राइमरी प्लान यही रखो कि नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है ना। नहीं होगी तो आगे की बात है, बहुत अच्छी बात है, नहीं होगी तो अगर है तो भी आप उस हिसाब से तैयार हो पाओ, परिपूर्ण हो पाओ, ठीक है ना, परिपक्व हो पाओ, ठीक है, आई बात समझ में। तो दोस्तों यही था एक अपडेट। अभी भी हो सकता है कि बोर्ड की तरफ से अपडेट आ जाए कि नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है, क्योंकि ये जो न्यूज़ है ना ये आगे तक पहुंच चुकी है, बोर्ड तक पहुंच चुकी है। अब हो सकता है कि बोर्ड को थोड़ा सा ज्ञात हो जाए कि ये हमें न्यूज़ नहीं दी थी, हो सकता है कि बोर्ड की तरफ से मिस्टेक हो गई हो विज्ञप्ति जारी करने में और उसमें बताने में कि नेगेटिव मार्किंग है या नहीं है, ठीक है ना दोस्तों। लेकिन प्रायोरिटी आप ये रखो कि नेगेटिव मार्किंग है, आई बात समझ में। तो ये था दोस्तों जरूरी अपडेट। और ये बताना दोस्तों कि ग्राम सेवक के फॉर्म किस किस ने भरे हैं, जरा कमेंट सेक्शन में बताना। और आपके दिन थोड़े ही रहे हैं अब, 27 और 28 तारीख को तो पेपर ही है, तो उस हिसाब से अपनी तैयारी को खींच करके रखो, आई बात समझ में दोस्तों। तो दोस्तों आगे आपको ये वीडियो समझ में आ गई है अच्छे से, जो मैंने इसमें बताने की कोशिश की है, और आगे आपको लगता है कि हाँ जी सर बिल्कुल अच्छे समझ में आ गई और बहुत ही अच्छी जानकारी है, तो वीडियो को कर देना दोस्तों लाइक, और वीडियो के नीचे जो कमेंट सेक्शन है उसमें आप कर देना फुल टू फुल कमेंट, और इस वीडियो को सभी लोगों तक कर देना शेयर, ताकि सभी लोगों को पता लग जाए कि तैयारी कैसे करनी है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो, आई बात समझ में। और इसके साथ ही दोस्तों जो लोग चैनल पर नए हैं वो कर देना चैनल को सब्सक्राइब, और उसके बाद कर लेना आप जो बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना। और इसके अलावा हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ने के लिए उसका लिंक और मेरे नंबर जो है वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और दोस्तों सुनिए, चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट है, जो लोग चाहते हैं कि प्लेलिस्ट से तैयारी करने के लिए हमें वीडियोस मिल जाए तो वहाँ पर हर एक सब्जेक्ट की आपको वीडियो मिल जाएगी, तो आप लोग वहाँ पर भी विजिट कर सकते हैं। और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, तैयारी करते रहो।